सुनहरी मोतियो वाली चडिया एक जंगल में एक सुनहरी चडिया अपने परिवार के साथ रहती थी वे मीठे की गीदगाती तो उसकी चोंस से चमकदार मोति गिरते थे एक तिन एक बेलिय ने उसे पकड़ कर अपने घल ले गया बहलीय ने उसे सोने की पिंजरे में बंद कर दिया वह उसे अच्छे से दाना पानी देता लेकन वह चडिया दुखी रहती क्योंकि चडिय स्वैतंत्र जीवन जीना चाहती थी दुखी होने के कारण वह गीत भी नहीं काती समय बीटता गया और एक दिन राजा की पुत्री अपने राज्य का ब्रवन करने के लिए जा रही थी उसी दौरान राजा की पुत्री की नजर एक चडिया पर पड़ी वह चडिया कोई और चडियो नहीं थी वह वही सुनेहरे मोती वाले चडिया थी रादा की पुत्री उस चडिया को अपने राज्ये में ले गई और उस चडिया को स्वेतंत्र कर दिया अब वैचडिया रादा की पुत्री के पास रोजाना आती और उसे सुन्दर गीत सुनाती और उसकी चौंस से चमकदार मूती निकलते तो उसके तमरे में खटे हो जाते हैं और मैं चडिया अपने परिवारवारों के साथ अच्छे से रहती और फ्यतंत्र जीवन जीती मित्रों जीवन में देयालू होना बहुत लाबदाएक होता है पुराने समय की बात है किसी गाउं में एक मुर्गा और उसके साथी रहते थे वो काफी अच्छे मित्र थे लेकिन मुर्गे को अपने आप पर गमन था कि इस गाउं में सभी लोग उसके कारण सवेरे जल्दी उठते हैं उसने सोचा कि मैं एक दिन अब आज नहीं लगाऊंगा और सभी लोग लेट उठेंगे फिर दीरे दीरे दिन धनने लगा और रात हो गई और ऐसा ही करते करते दीरे दीरे शवेरे होने लगा शूरी अपने प्रकास बिखेनने लगा सभी जीव जनतू उठ गए और लोग भी अपने काम पर जाने लगे और आसमान में पक्षी चेहचाने लगे जब और जब मुर्गा उठा तो उसने देखा कि आस्माने पक्सी चेचा रहे हैं और गाउं के सबी लोग अपने काम पर जा रहे हैं और उस मुर्गे को अपने उपर जो गमन था वो तूट गया कि उसके होने नहोने से गाउं पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता दोस्तो इस काणिस हमें सक्सा मिलती है कि हमें कभी वी अपने उपर गमन ने करना चाहिए पृणे समय की बात है एक जंगल था उसमें सभी जीव जनतु आराम से रहते और खिल दे कुटते लेकिन जंगल में एक चालाक लॉम्डी थी एक दिन वेल आमडी अपने सिकार का पीछा करते करते एक कुवे के पास पहुंची और कुवे की तरफ जाकर कुवे में देखने लगी और देखते ही देखते उसका पैर कुवे में फिसल गया वेल आमडी कुवे में गिर पड़ी वे मदद के लिए चिलाने लगी और कुछ समय बाद सांथ हो गई ऐसा करते करते कुछ समय बाद वहाँ से एक बक्री गुजर रही थी उस बक्री ने देखा कि लॉम्डी कुए में गिर चुकी है और वे लॉम्डी के पास गई लॉम्डी से बोली बेहन तुम कुए में क्या कर रही हो चालाक लॉम्डी बोली जंगल में सूखा पढ़ने वाला है इसलिए मैं कुए में हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पानी पी सकूँ इस पर बक्री ने लॉम्डी पर विस्वास करके कुए में चलान लगा दी और लॉम्डी बक्री के ऊपर चड़के कुए से भार आ गई और वह वहां से चली गई और बक्री वह मदद के लिए चलान लगी मित्रों इस काहानी से में सिक्सा मिलती है हमें कभी भी किसी पर आँख बंद करके विस्वास नहीं करना चाहिए क्योंकि जो वेक्तियां आख बंद करके विस्वास करता है वे अत्यदिक दूख खाता है धन्यवाद